हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज मैं बात करने वाला हूँ कि dogs में Ticks से कैसे छुटकारा पाएँ। Ticks वो काले काले आपको ब्राउन ब्राउन वो कीड़े मत तो देखे ही होंगे आपने dogs में, जो खून पीकर बड़ा हो जाता है। <laughs> तो वो अगर हो जाए तो आप कैसे छुटकारा पाएँ। इसमें काफ़ी सारे लोग काफ़ी परेशान रहते हैं, उनको बार बार उनके dogs पर Ticks का अटैक होते रहता है। तो क्या करें कि उनका बार बार इस तरह का Ticks का अटैक ना हो। तो अगर समझिए कि अगर आपके dogs को Ticks हो गया है तो पहला चीज़ जो आप करें वो है आप उसे एक अच्छा सा शैम्पू, अच्छी सी शैम्पू, जो Ticks का शैम्पू है, एंटी टिक शैम्पू, उसका इस्तेमाल ज़रूर करें। फर्स्ट है उसके। और उससे भी पहले आप जो करें, आप एक जिसको कहते हैं सिबोलाइटिक टाइप का जो पोर ओपनिंग शैम्पू एक होता है ना, dogs का तो बाल होता है चिपका चिपका रहता है, तो आप अगर किसी तरह का शैम्पू जैसे पेटबेन शैम्पू, पेटबेन शैम्पू है या फिर जो है सिबोलाइटिक शैम्पू है, ये सब शैम्पू अगर इस्तेमाल करते हैं पहले तो वो क्या होगा ना, उनका बाल खुल जाएगा। अक्सर ऐसा होता है कि लोग गलती जो क्या करते हैं कि एंटी टिक शैम्पू इस पहले ही इस्तेमाल कर लेते हैं जो Ticks के विरुद्ध है। अब बाल अगर चिपका रहेगा और अगर आप शैम्पू कर रहे हैं तो उसके अंदर में जो Ticks छुपा हुआ है वो तो सुरक्षित है, उसके कुछ हानि होने वाला नहीं है। तो उसके लिए क्या करें, पहले पेट पेन पेट बेन शैम्पू या फिर सिबोलाइटिक शैम्पू से उसे अच्छा से शैम्पू कर लें, अच्छी सी तरह से शैम्पू कर लें। शैम्पू करने का तरीका यह है कि उसको भिंगा के, डॉग को भिंगा के उसमें शैम्पू लगा के 10 मिनट तक उसको छोड़ दें झाग करके। उसके बाद धो दें। धोने के बाद पोंछ पाछ के उसके बाद उसके 24 घंटे के बाद एंटी टिक शैम्पू लगाएं, तब वो ज़्यादा काम कर पाएगा। ये Ticks के लिए है, क्योंकि उसके बाद उसके छुपने की जगह नहीं रहेगी। उसके बाद तो उसको वो फेस करना ही पड़ेगा एंटी टिक शैम्पू का ये। इस पे इस उन्हें सलाह, मैं सलाह देता हूँ वो इस्तेमाल करने से बचें, क्योंकि वो जो है ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड है। ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड मतलब वो कीटाणुनाशक दवा, वो पौधे में छिड़कते हैं ना, या हम लोग रूम्स में छिड़कने के लिए वो जो हीट वर्ट इस्तेमाल करते हैं ना, वही मटेरियल उसमें है। अब अगर dogs में आपने वो पाउडर छिड़का छिड़कने के बाद फिर आपने समझिए कि वो dogs इधर उधर घूम घूम रहा है और Ticks एंटी टिक पाउडर लगा हुआ है, तो फिर इधर वो झटकेगा तो फिर आपका, आपके खाना, खाने में, आपके सांस में आएगा। और जब ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड का एक्सपोजर होता है हमारे बॉडी में, मालूम है क्या असर होता है? वो हम लोगों की इम्यूनिटी को लो कर देता है। डायरेक्टली हम लोग मर नहीं जाएंगे, बट हम लोग की इम्यूनिटी लो हो जाएंगी तो वो फिर हम लोग को कोई सीरियस बीमारी हो सकती है। तो इस तरह की घटनाओं से बचने के लिए अच्छा है कि वो, और अगर ये इसके अलावा भी है कि घर में अगर छोटे बच्चे हैं और एंटी टिक पाउडर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनके कंटेक्ट में अगर वो आएंगे तो वो काफ़ी परेशानी में पड़ सकते हैं, स्वास्थ्य वाली परेशानी में वो पड़ सकते हैं। तो एंटी टिक पाउडर मैं कभी भी इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देता हूँ। इससे अच्छा है कि आप शैम्पू करें, पहले पोर ओपनिंग शैम्पू करें, उसके बाद एंटी टिक शैम्पू करें। एंटी टिक शैम्पू काफ़ी सारे हैं, रेलटिक्स है, फिर आपको ये आप ये क्लीनर पेट शैम्पू है, काफ़ी सारे कंपनीज़ के मौजूद हैं। जिस कंपनी में खोजेंगे उसमें मिल जाएगा। तो अपने एंटी टिक शैम्पू इस्तेमाल करने के बावजूद भी Ticks नहीं जाते हैं, जाते हैं शैम्पू करते हैं, जाते हैं, फिर उसके बाद कुछ दिन बाद फिर हो जाते हैं। तो क्या करेंगे? ये होता इसलिए है कि आपने जो शैम्पू किया वो एडल्ट Ticks में काम किया, जो अंडे हैं या छोटे बच्चे हैं उस पर कुछ असर नहीं किया। फिर आप क्या करेंगे, फिर जो है आप एंटी टिक स्प्रे देंगे। शैम्पू अगर फेल कर गया तो एंटी टिक स्प्रे देंगे, वो भी काफ़ी सारे बाज़ार में उपलब्ध हैं, जैसे विवाल्डिस का है, फिर आपको ये एफीप्रो विरबैक का है, ये सब आपको मिल जाएंगे। और इसके अलावा और भी नेफली इंटास कंपनी का है, that is also good, तो वो भी आप दे सकते हैं। तो ये सब एंटी टिक स्प्रे अगर देंगे तो वो जो है इफ़ेक्टिव ज़्यादा है। एंटी टिक स्प्रे देने का भी तरीका वही है, dogs को पहले पोर ओपनिंग शैम्पू किसी तरह से कर देंगे, उसके अगले दिन ये एंटी टिक स्प्रे देंगे। इसके लिए पहले आप अपने डॉग को आपके सामने में खड़े कर लें, अपने सामने रखें। पहले जो है उसके बैक पोर्शन, ऊपर वाले टॉप पोर्शन में देंगे, फिर लेफ्ट में देंगे, फिर राइट में देंगे, फिर नीचे देंगे, फिर जो है पूंछ उठा के पीछे में स्प्रे करेंगे, फिर उंगलियों के बीच में, Ticks वहीं छुपते हैं <laughs> तो Ticks उंगलियों के बीच में ज़रूर से देंगे, हो सके तो उंगलियों के बीच के बाल जो है वो थोड़ा सा क्लिप कर देंगे। तो इस तरह से देने के पूरे बॉडी में वो एंटी टिक स्प्रे आप कर पाएंगे और उसके बाद Ticks को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। और मैंने तो ये भी देखा है कि मात्र एक एप्लीकेशन में, एक एप्लीकेशन अगर किया जाए उसी में वो Ticks भाग जाते हैं। तो ये हो गया, आप जब ये सब इस्तेमाल करेंगे तो Ticks से आपके dogs को मुक्ति मिल जाएगी।
लेकिन इसके बाद और एक बहुत महत्वपूर्ण पहलू आता है, ऐसा क्या करें कि Ticks हो ही ना। स्पॉट ऑन आता है, जैसे रिवोल्यूशन स्पॉट ऑन है या फिर नेफली स्पॉट ऑन है या फिक्सोटिक स्पॉट ऑन है। वो आप dogs के गर्दन में, यहाँ पर जहाँ हम लोगों का वो उन लोगों का जो गर्दन जिसको विदर कहते हैं, गर्दन जहाँ पर बॉडी में ज्वाइन कर रहा है वहाँ पर एक अगर पिपेट मिलेगा, पिपेट से वहाँ पर लगा दें, डाल देंगे तो वो एक महीने तक काम करता है। इसके अलावा कुछ कंपनीज़ की जैसे बायर्स का एंटी टिक कॉलर भी आता है, किल Ticks कॉलर, तो वो भी आप दे सकते हैं। और वो भी जो है प्रिवेंशन में ही काम करेगा, हो जाए तो फिर वो नहीं काम करेगा, लेकिन प्रिवेंशन में काम करेगा। इसी दौरान मैं तो ये सब करने से आपके dogs को Ticks कभी नहीं होंगे। लेकिन इसी दौरान मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, मुझे काफ़ी मेरे शरीर में आ जाए तो कुछ नहीं होगा ना डॉक्टर साहब, कहीं मुझे तो कोई असर नहीं करेगा ना? तो मैं आपको एश्योर कर देना चाहता हूँ कि डायरेक्टली वो Ticks हम पर कोई असर नहीं करता है। वो dogs पर जो पाया जाने वाला Ticks अभी तक कोई किसी ने नहीं देखा है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि वो एक डियर टिक होता है कनाडा में, तो उन वो अगर कभी-कभी dogs में आ जाता है तो फिर हमें असर करता है, लेकिन हम तो इंडिया में हैं तो वो Ticks हम लोगों के पास नहीं है, तो हम लोग सेफ़ हैं, कोई असर नहीं करता है। लेकिन एक असर ज़रूर करता है, dogs को Ticks देखते, Ticks से इन्फेक्टेड देखते देखने के कारण ही हमें कभी-कभी शरीर में खुजलियाँ होने लगती है। डॉग को स्क्रैच करते देख रहे हैं तो हम लोगों को हो सकता है वो साइकोलॉजिकली हो या कुछ हो, हम लोगों को भी उसी तरह का खुजली का खुजली वाला प्रॉब्लम आ जाता है। फिर जब dogs का खुजली चला जाता है तो मेरा हम लोगों का खुजली भी चला जाता है। तो ये किसी किसी केस में मैंने देखा है, मैंने ऑब्जर्व किया है, ये होता है। मे बी वो साइकोलॉजिकल है या हो सकता है ऑर्गेनिक हो, किसी कारण भी हो सकता है, मैं बट ये कोई साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है। साइंटिफिक साइंस कहता है कि उसका जो Ticks है वो हमें असर नहीं कर सकता है। ठीक उसी तरह जिस तरह से हम लोगों का जो जो आदमी का लाइस होता है वो उसमें असर नहीं करता है या कम असर करता है। तो इसी तरह क्रॉस इन्फेक्शन नहीं होता है, इसलिए आप निश्चिंत रहें। लेकिन उतना भी निश्चिंत रहें नहीं रहें, अपने dogs को परेशान नहीं देखें, उन्हें जो मैंने टिप्स बताया है वो उस पर अमल करते हुए उन्हें Ticks से छुटकारा पाएँ। और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक में मैं उस सभी प्रोडक्ट्स का लिंक भेज दूंगा, लिंक दे दूंगा, और आप अगर उसे क्लिक करेंगे तो आप उस प्रोडक्ट तक अमेज़ोन से मंगवा सकते हैं या देख सकते हैं कि वो प्रोडक्ट है क्या।
आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप अगर आपने अगर पसंद किए हैं तब काइंडली मेरी रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर लाइक करें और इसे शेयर भी करें और साथ ही साथ मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।